जब sentence के अंत में सकता है, सकती है, सकते हैं रहे तो वैसे sentence को कैन का इस्तमाल करके बनाते हैं, वह तेज दोड़ सकता है, he can run fast, वह तुम्हारी मदद कर सकती है, she can help you, मैं यह कर सकता हूँ, I can do this, वह अंगरेजी बोल सकता है, he can speak English, वे लोग खेल सकते हैं, they can play, हम मेहनत कर सकते हैं, we can do all the sentences का negative sentence बनाना सीखेंगे, तुम कुछ नहीं कर सकते हो, you can not do anything, या you can do nothing, वह तेज नहीं दोड़ सकता है, he cannot run fast, या फिर he can't run fast, तुम अंगरेजी नहीं बोल सकते हो, you can not speak English, या you can't speak English, मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता हूँ, I cannot give you money, या I can't give you money, वहाँ देख नहीं सकता है, he cannot see, या he can't see, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता हूँ, I cannot live with you, या I can't live with you, या इसे बने वाले sentences का integrative sentence बनाना सीखेंगे, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, can you help me, क्या तुम इंग्लिश में बात कर सकते हो, can you talk in English, क्या वहाँ तुम्हें हरा सकता है, can he beat you, क्या तुम कल नहीं आ सकते हो, can you not come tomorrow, या फिर can't you come tomorrow, क्या तुम नहीं देख सकते हो, can you not see, या फिर can't you see, question word बनाना सीखेंगे, तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो, what can you do for me, वा ऐसा कैसे कर सकता है, how can he do this, तुम कल क्यों नहीं आ सकते हो, why can't you come tomorrow, कौन उसकी मदद कर सकता है, who can help him, तुम मुझे कितने पैसे दे सकते हो, how much money can you give me, तुम कब आ सकते हो, when can you come, फ्रेंड्स अगर आपको इंगली सीखना है और इसी तरह के वीडियोज देखते रहना चाहते, तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब करें, लाइक चेर और कमेंट करें, थैंक्स फर वाचिंग